Hello Taurus, welcome to love with universe. अगर आपकी राशि Taurus है यानी वृष राशि है तो चलिए देख लेते हैं मई मंथ में यानी मई 2023 में आपके लाइफ में क्या-क्या होने वाला है। सो, ये रीडिंग जनरल है, जेंडर स्पेसिफिक नहीं है, तो आप सभी इसे देख सकते हो। सन के ऊपर बेस्ड हो या फिर मून के ऊपर, अगर आप अपने दिल से मन से खुद को Taurus मानते हैं यानी वृष राशि मानते हैं, सो ये रीडिंग आपके लिए है। आपको बस फ्री माइंड होकर, आ, रीडिंग को देखना है, पॉजिटिव होकर रीडिंग को देखना है। किसी भी बात को लेकर आपको टेंशन या फिर हेडेक नहीं लेना है, ओके। नेगेटिव थॉट्स अपने मन में नहीं लाना है। Okay, the world and one more, the hanged man reverse आया है। सो बॉटम द डेक देख लेते हैं। बॉटम द डेक में है द हर्मिट। सो सो यहाँ पर मुझे दिख रही है इस टाइम पर आपके लाइफ में कुछ चीज़ों को लेकर आप सेटिस्फाइड नहीं हो। हो सकता है बहुत टाइम से आप इस चीज़ के बारे में सोच रहे हो कि आपकी लाइफ में कुछ इनकम्प्लीट है, कुछ अधूरा सा है, यानी आप कुछ चीज़ों को लेकर खुश नहीं हो। हो सकता है वो आपके लव लाइफ के साइड से हो, हो सकता है वो आपके करियर के साइड से हो। आप जैसा चाहते हो वैसा आपको नहीं मिल रहा है। इस टाइम पर मुझे दिख रही है आपको आर्टिफिशियल लाइट नहीं चाहिए, आपको इस टाइम पर रियल लाइट चाहिए, सन चाहिए। आपको अनलिमिटेड पॉजिटिविटी चाहिए, अनलिमिटेड लाइट चाहिए जो कि पूरा लाइफ आपका साथ रहे, यानी कुछ चीज़ें आपके लाइफ में परमानेंट चाहिए आपको। ओके, सो डेफिनेटली इस टाइम पर आप कुछ चीज़ों को लेकर बहुत ज़्यादा सैड महसूस करते हुए दिख रहे हो, अनसेटिस्फाइड होते हुए दिख रहे हो और इसके लिए आप बहुत ज़्यादा एक्शन इस टाइम पर लेने वाले हो। हो सकता है बहुत टाइम से ही ले रहे हो, तो इसकी वजह से एक बोल्ड एक्शन इस टाइम पर आप लेते हुए दिख रहे हो मुझे। और कौन-कौन से राशि हैं मैं बता देती हूँ। यहाँ पर water sign Cancer Scorpio Pisces है, earth sign Taurus Virgo Capricorn है। अम, पाइसिस की एनर्जी मुझे अलग से दिख रही है, वर्गो की एनर्जी अलग से दिख रही है, air sign Gemini Libra Aquarius है। ओके, सो फायर साइन की एनर्जी यहाँ पर थोड़ी सी कम दिखाई दे रही है। तो मई मंथ के एक से दस तारीख के बीच में देख लेते हैं आपके लाइफ में एक्चुअली क्या-क्या होने वाला है। सो यहाँ पर है थ्री ऑफ स्वर्ड्स। तो इस टाइम पर मैं फर्स्ट ही बताना चाहूँगी लव लाइफ के साइड से आपके लाइफ में कुछ प्रॉब्लम्स आने वाला है इस टाइम पर। यानी हो सकता है आप एक एग्जिस्टिंग रिलेशनशिप में हो या फिर शादीशुदा हो, तो इस टाइम पर आपके लाइफ में कोई तीसरा आता हुआ दिख रहा है, यानी आपके और आपके पर्सन के बीच में कोई थर्ड पार्टी एंटर करता हुआ दिख रहा है। तो आपको एक बात समझ लेना चाहिए कि थर्ड पार्टी हमेशा आपको प्यार करेगी या फिर आपके पर्सन को प्यार करेगी, ऐसा नहीं है। ओके, ये इंसान कोई भी हो सकता है जो आप दोनों के बीच में दूरियाँ क्रिएट कर सकता है, ऐसा कोई भी इंसान हो सकता है। वो आपके फैमिली में से हो सकता है, वो आपके नेबर्स में से हो सकता है, तो कोई भी, ओके, आपके ऑफिस कलीग्स भी हो सकते हैं, आपके दोस्त भी हो सकते हैं।
तो इस टाइम पर कोई एक इंसान आपके लव लाइफ में कुछ दुविधा क्रिएट करने की कोशिश करता हुआ दिख रहा है मुझे। तो इस टाइम पर आपको क्या करना है, आपके पर्सन के ऊपर भरोसा रखना है, विश्वास करना है अपने पर्सन को, ओके। और आपकी लाइफ में अगर कोई भी लव का फंडा नहीं है तो यहाँ पर मुझे दिख रही है आपके करियर के साइड से कुछ चीज़ें आने में डिले हो सकता है। हो सकता है इस टाइम पर आप बहुत ज़्यादा बेसब्री से इंतज़ार करो कि कुछ चीज़ें आपको मिलेगा, कुछ रिजल्ट्स के लिए इंतज़ार करो, कुछ आउटकम के लिए इंतज़ार करो, तो इस टाइम पर वो चीज़ आपके पास आने में थोड़ा सा डिले होता हुआ दिख रहा है। और इस टाइम पर मुझे ये भी दिख रही है लव लाइफ के साइड से हो या फिर आपके करियर के साइड से, कोई एक सिचुएशन आपको ऐसा फेस करना पड़ेगा जिससे आपका दिल थोड़ा सा दुखेगा, ओके। सो यहाँ पर आप देख सकते हो टेन ऑफ कप्स है। तो इस टाइम पर आपके फैमिली आपको बहुत ज़्यादा सपोर्ट करते हुए दिख रहे हैं, आपके फैमिली आपके साथ खड़े होते हुए दिख रहे हैं। इस टाइम पर आपके फैमिली के वजह से ही आप बहुत ज़्यादा खुश महसूस करते हुए दिख रहे हो। ये जो दुख वाला सिचुएशन है ये एकदम से आप भूलने वाले हो, आपके फैमिली एकदम से भुला देने वाला है। इस टाइम पर आपके घर में कुछ पूजा पाठ या फिर कुछ पॉजिटिव एनर्जी की काम यहाँ पर हो सकता है। आ, और यहाँ पर मुझे ये भी दिख रही है इस टाइम पर आप कुछ चीज़ों में सक्सेसफुल होते हुए दिख रहे हो, आपके पास अबंडेंस आती हुई दिख रही है, खुशियाँ आती हुई दिख रही हैं, प्रॉस्पेरिटी आती हुई दिख रही है, ग्रोथ आती हुई दिख रही है। क्योंकि इस टाइम पर आप बहुत ज़्यादा फुलफिलनेस एनर्जी में जाते हुए दिख रहे हो। आप यहाँ पर देख सकते हो टेन है, टेन जो नंबर है वो अपने आप में ही एक फुलफिल नंबर है। तो इस टाइम पर कुछ चीज़ों को आप न्यू स्टार्ट भी कर सकते हो जिसके थ्रू आपके घर में यानी आपके लाइफ में बहुत ज़्यादा खुशी आने वाला है, ओके। तो देख लेते हैं मई मंथ के 10 से 20 तारीख के अंदर आपके लाइफ में क्या होने वाला है, क्या-क्या होने वाला है। सो यहाँ पर है एस ऑफ पेंटिकल्स। तो इस टाइम पर आपके पास कुछ ऑफ़र आते हुए दिख रहे हैं। ये ऑफ़र जॉब से रिलेटेड भी हो सकता है, आपकी लव लाइफ से रिलेटेड भी हो सकता है, यानी ये ऑफ़र ना होकर कोई प्रपोजल भी हो सकता है। इस टाइम पर आपको कहीं से अचानक से एक बिग अमाउंट ऑफ मनी भी मिल सकता है, लॉटरी भी लग सकती है। तो पैसों से रिलेटेड कुछ प्रॉस्पेरिटी, अबंडेंस आपके पास आती हुई दिख रही है और इसमें डिवाइन का इन्वॉल्वमेंट भी मुझे दिख रहा है, क्योंकि यहाँ पर मुझे दिख रही है पैसों से रिलेटेड कुछ चीज़ों को लेकर आप बहुत टाइम से मैनिफेस्ट कर रहे थे, तो आपका मैनिफेस्टेशन यहाँ पर पूरा होता हुआ दिख रहा है मुझे। और इस टाइम पर आपके लिए एक नया दरवाज़ा ओपन होता हुआ दिख रहा है मुझे, यानी बहुत टाइम से अगर आप किसी सिचुएशन में स्टक थे तो वहाँ से आप इस टाइम पर निकलने वाले हो, जो कि बहुत अच्छी बात है। और यहाँ पर आप देख सकते हो द मून है। सो इस टाइम पर आप कुछ चीज़ों को लेकर गहरी तरीके से सोचते हुए दिख रहे हो। आप इस टाइम पर नेगेटिव और एक पॉजिटिव सिचुएशन के बीच में फंसते हुए दिख रहे हो। इस टाइम पर आपके अंदर कुछ चीज़ें ऐसे काम करती हुई दिख रही हैं। आप इस टाइम पर किसी एक इंसान को लेकर बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड होते हुए दिख रहे हो। आपको एक बार लगेगा कि आप उससे जाकर रूडली बिहेव करो, झगड़ा करो, आर्ग्यूमेंट्स करो, उसका कुछ बड़ा नुकसान कर दो और दूसरे ही पल में आपको ऐसा लगेगा कि नहीं, ऐसा करना ठीक नहीं होगा, शांति ठीक है एकदम से, ओके। तो आप इस टाइम पर बहुत ज़्यादा मायूस बनते हुए दिख रहे हो, आपका इंट्यूशन यहाँ पर बहुत ज़्यादा एक्टिव होता हुआ दिख रहा है, आप एकदम से गहरी तरीके से सोचते हुए दिख रहे हो, इमोशनल होते हुए दिख रहे हो, ओके। और इस टाइम पर इसका मेन वजह मूड फ्लक्चुएशन भी मुझे दिख रही है, ओके। और देख लेते हैं मई मंथ के 20 से 31 तारीख के बीच में आपके लाइफ में क्या-क्या होने वाला है। सो यहाँ पर आप देख सकते हो द वर्ल्ड है, तो इस टाइम पर आपका दुनिया चेंज होती हुई दिख रही है। आपका सराउंडिंग्स जैसा था अभी तक तो वो एकदम से बदलने वाला है इस टाइम पर, यानी अचानक से आपके सराउंडिंग्स चेंज होते हुए नज़र आएंगे आपको। सराउंडिंग्स के पीपल्स आपसे अजीब तरीके से पेश आने वाले हैं, यानी जो इंसान आपसे बुरे तरीके से पेश आता था वो इंसान आपके साथ अच्छे से बात करते हुए दिख रहे हैं, और जो इंसान आपसे अच्छा बिहेव करता था वो शायद ही आपसे थोड़े से रूड वे में बात करे, तो कुछ भी हो सकता है। आपके सराउंडिंग्स में कुछ चेंजेस मुझे आते हुए दिख रहे हैं, एक ट्रांसफॉर्मेशन मुझे दिख रही है आपके अंदर नहीं, आपके सराउंडिंग्स में। और इस टाइम पर आप कहीं पर घूमने भी जा सकते हो, ओके। और यहाँ पर मुझे और एक बात मुझे दिख रही है जो कि आप ना इस टाइम पर बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनते हुए दिख रहे हो। आपका कम्युनिकेशन स्किल इस टाइम पर बहुत ज़्यादा इम्प्रूव होता हुआ दिख रहा है मुझे। आपका नज़रें बहुत ज़्यादा तेज़ होती हुई दिख रही हैं, ओके। आपके बिजनेस की तरफ से, आपके जॉब की तरफ से आपको बहुत ज़्यादा ग्रोथ मिलती हुई दिख रही है, प्रॉस्पेरिटी आता हुआ दिख रहा है। और यहाँ पर आप देख सकते हो द हैंग्ड मैन रिवर्स है, तो इसको मैं क्या ही बताऊँ। इस टाइम पर हो सकता है बहुत सी चीज़ों को लेकर आप सोच रहे थे, आपको कोई किनारा नज़र नहीं आ रहा था, आप ज़मीन पर पैर नहीं रख पा रहे थे, तो इस टाइम पर आप देख सकते हो हैंग्ड मैन रिवर्स की वजह से आप जिस चीज़ को लेकर हैंग महसूस कर रहे थे उस चीज़ में आपको क्लैरिटी मिलती हुई दिख रही है। सिचुएशन धीरे धीरे से अच्छा होता हुआ दिख रहा है, आपकी लाइफ में बैलेंस स्टेबिलिटी आती हुई दिख रही है और डेफिनेटली आपको एक किनारा मिलता हुआ दिख रहा है, सभी सिचुएशन का हल मिलता हुआ दिख रहा है, ओके। आपका लाइफ एकदम से शांत स्टेबल होता हुआ दिख रहा है, जो कि बहुत अच्छी बात है। आपके दिमाग में अगर कुछ हेडेक था कुछ चीज़ों को लेकर तो वो भी यहाँ पर सॉल्व होता हुआ दिख रहा है, तो वो भी यहाँ पर जाता हुआ दिख रहा है वो हेडेक, ओके। सो डेफिनेटली बहुत अच्छी और पॉजिटिव एनर्जीज दिख रहे हैं मुझे यहाँ पर। तो मई मंथ में ओवरऑल आपको क्या मिलता है देख लेते हैं। सो ओ वाओ, यहाँ पर है न्यू बिगिनिंग्स। देखो मैंने अभी आपको बताया ना कि कुछ चीज़ें यहाँ पर न्यू स्टार्ट हो सकता है, क्योंकि आ, क्योंकि ट्रांसफॉर्मेशन के थ्रू ही न्यू बिगिनिंग्स आते हैं। तो इस टाइम पर डेफिनेटली आपके लाइफ में कुछ न्यू बिगिनिंग ज़रूर आप देख पाओगे, आपके लाइफ में कुछ अच्छा ज़रूर होगा। और यहाँ पर भी टेन आया है, वन जो नंबर है वो कुछ न्यू बिगिनिंग को ही दर्शाता है।
तो इस टाइम पर आपकी लाइफ में ग्रोथ, प्रॉस्पेरिटी, हैप्पीनेस, अबंडेंस सब कुछ आते हुए दिख रहे हैं। एक नया स्टार्ट, एक नया शुरुआत आप करते हुए दिख रहे हो। हो सकता है वो लव लाइफ के साइड से हो, हो सकता है वो करियर के साइड से हो। तो जिस भी दिशा से आप स्टार्ट करोगे ना, वो एकदम से हैप्पी वाला होगा, क्योंकि यहाँ पर आप देख सकते हो सूर्यदेव मौजूद हैं। तो आपको किसी भी बात को लेकर टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है। आपका मई मंथ ओवरऑल मुझे बहुत अच्छी दिख रही हैं। न्यू बिगिनिंग और एक एंडिंग के बीच में जो चीज़ होता है वो एक ट्रांसफॉर्मेशन है, और ये जो ट्रांसफॉर्मेशन है वो बहुत ज़्यादा लाइट दिख रही है मुझे। आपको बहुत ज़्यादा तकलीफ़ नहीं होने वाला है। नेचुरली ट्रांसफॉर्मेशन हमारे लिए आ, थोड़ा सा अनकंफर्टेबल होता है, पर यहाँ पर बहुत ज़्यादा कुछ अनकंफर्टेबल आपके लिए मुझे नहीं दिख रही हैं। ऊपर से सब कुछ अच्छी दिख रही हैं, क्योंकि बहुत सारे कार्ड अच्छे अच्छे ही आए हैं, बस दो कार्ड को छोड़कर। एक तो आपका बॉटम ऑफ द डेक है जो सॉल्व होती हुई दिख रही हैं, और दूसरा है ये। सो, आपका मई मंथ अच्छी गुजरती हुई दिख रही है, पॉजिटिव गुजरता हुआ दिख रहा है। बाय।